पहले टेस्ट की दूसरी इंग्लैंड की पारी में जबरदस्त कहर बरपा दिया है और उनके 6 विकेट की बदोलत टीम इंडिया ने इंग्लैंड को 178 अनुपर आउट कर दिया है इंग्लैंड ने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि पहली पारी में पहाड जैसा स्कोर बनाने के बाद दूसरी पारी में वो सिर्फ 178 अनुपर आउट हो जाएगी लेकिन रवी चंदर नश्विन की उंगलियों का जादू ऐसा चला कि अंग्रेज जो है वो पस्त हो गए और इंग्लैंड को दूसरी पारी में 178 अनुपर समेटने में सबसे बड़ा योगदान इस अश्विन का है और अश्विन की बदोलत एक ऐसी भी सिचुएशन इस मैक्च में आ सकती है कि हम हो सकता है मैच जीतने की तरफ भी आगे बढ़े क्योंकि हमारी उपनर्स ने अच्छा स्टार्ट दिलाया था और अगर आज का देल खेल खत्म होने तक अगर हम 178,90 कुछ बना लेते हैं तो कल हमें सिर्फ पूरे दिन में 330,340,350 बनाने पड़ेंगे और भाईया पंथ अका बल्ला अगर चल गया उन 330,440 में पंत रहें अगर जैसे वो बनाते हैं 80,90,100 और वो भी जब बनाते हैं तो उतनी गेंदों पर बनाते हैं अगर पतने माल लीजे 100 पर 100 बना दीजे तो बाकी के 240 बनाने के लिए हमारे पास 400 से ज़्यादा गेंदे रहेंगी जो की possible है और इसलिए हम कह रहे हैं अश्मिन नहीं होते तो हम जीत की दहलीज तक पहुंचने की सोच भी नहीं रहे होते इसलिए सब लोग अश्मिन की तारीफ कर रहे हैं आपको कैसे लगी अश्मिन की गेन बाजी बताईएगा अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजेगा शेर कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा बहुत बहुत शुक्रिया